तो कहाए कि सब सम्हाल लेता हूँ भाई की लडाई हो या दोस्त के पच्छडे गर्फिर्ण का एक्स हो या उसके घर के बाहर नुकड पर खड़े फुकर सब सम्हाल लेते हैं हाथों का प्लास्टर हो या छिले हुए घुटने गिरे हो बाइक से या खड़े हो टीचर से पिटने अब बहन तो विदाई पर रो लेगी पर हम नहीं रोएंगे चार दिन की रोट रिप है पर हम वील पर नहीं सोएंगे एक छोटा सा किस्सा भी हो जाए तो उसे बड़ा चड़ा की सुनाएंगे पर जब दिल तोटेगा ना तो अपने दोस्तों को भी नहीं बताएंगे क्योंकि सब सम्हाल लेते हैं क्या है ना कि दारू की केपैसिटी से हमारी आउकात ना पी जाती है पर सब को घर छोड़ने की जिम्मेदारी भी हमारे हिससे ही आती है किसी फिल्म की सैड एंडिंग हो या बेस्ट फ्रेंड का फॉरण जाने वाला फेरवेल सौफ नहीं होते हैं अगर गुस्सा होता तो आज अभी और प्यार जताने वाला सब कुछ कल क्या नहीं कि क्योंकि माचों इतने है पर सेंसिटिव टॉपिक पर थोड़े गरवड हो जाते हैं यार अपन लोग तो मम्मी को हख करने में भी ऑख़ोर्ड हो जाते हैं घर की financial problem हो या किसी की तब्यत खराब पापा की social standing हो या safety security का सवाल सब सम्हाल लेते हैं हम वो हैं जो footpath पर बाहर की तरफ चलते हैं साया बनते हैं परिवार का और धूप में खुद बनते हैं कभी हमारी भी मर्दानगी का परदा हटा कर देखना कभी थामना हमारा भी हात कैसे हूँ तुम पूछना क्योंकि यार हमारी भी सक्ट शकलों के पीछे एक मासूम सा बच्चा है जी जिसकी ख्वाइशे घर गारी आस्मान नहीं अपनापन सच्चा है हमें भी डर लगता है अकेले अंधिरे कमरों में हम भी नहीं सो सकते हैं और सच कहूं तो जूटे हैं वो लोग जो कहते हैं कि आदमी रो नहीं सकते हैं वाग यहां इसके अलावा सब सम्हाल लेते हैं बाइगी लडाई हो दोस्त के पच्छडे गर्फरिंड का एक्स या उसके घर के बाहर नुकड पर खड़े फुकर सब हमाल लेते हैं